आप सभी भावी शिक्षक शिक्षिकाओं का आपके अपने YouTube channel online shikshan पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंजलि बालियान और आप सभी का स्वागत करती हूं। दोस्तों, ये आपकी शैक्षिक मूल्यांकन की कक्षा है deled 3rd semester. और दोस्तों, अगर आपकी अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं है तो कम समय में तैयारी करने का ये सबसे बेहतर तरीका है कि आप लोग मॉडल्स की हेल्प ले, सीरीज़ की हेल्प ले। और सीरीज़ में सबसे अच्छी होती है राजन सीरीज़ के क्वेश्चंस बहुत अच्छे आपको दिए जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा उसमें कोशिश की जाती है क्वेश्चनों को देने की और प्रीवियस ईयर पेपर पर अधिक फोकस किया जाता है। तो हम शैक्षिक मूल्यांकन के अति लघु प्रश्नों को आज की इस सीरीज़ में करने वाले हैं और रटने पर बिल्कुल ध्यान नहीं होगा, पूरा का पूरा फोकस समझाने पर होगा ताकि आपको पता चल पाए कि आपको आपके एग्ज़ाम में किस तरह के क्वेश्चन मिलेंगे और उसको आपने कैसे टैकल करना है, उसको कैसे आपको आंसर लिखना है। उस सभी चीज़ों की जानकारी आपको आज की इस क्लास से बहुत ही बेहतर तरीके से मिल पाएगी। और यदि आपने अभी तक कुछ भी पढ़ा नहीं है तो लग जाइए, ज़्यादा समय आपके एग्ज़ाम में अब नहीं बचा है। तो चलिए गाइस, शुरुआत करते हैं शैक्षिक मूल्यांकन की। आपकी आज पहली क्लास है राजन सीरीज की। अगर हम बात करें, वैसे तो मैं काफ़ी वीडियोस आपको इस सब्जेक्ट की प्रोवाइड कर चुकी हूँ ऑलरेडी। तो चलिए शुरू करें। अति लघु प्रश्नों को हम सबसे पहले यहाँ पर कवर करने वाले हैं, अति लघु प्रश्नों को। तो चलिए गाइज, और हाँ, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कंप्यूटर की क्लास भी मैं ही आपकी लेती हूँ और प्रतिदिन आपकी कंप्यूटर की क्लास अब हो रही है और संस्कृत की क्लास आपकी डेली होती है, यानी आपके जितने भी सब्जेक्ट है सभी की क्लासेस अब चल चुकी है। तो चलिए बात करें, पहले प्रश्न पर डिस्कशन करते हैं जो 2016 बीटीसी में पूछा गया है। kriyatmak shodh से में परिकल्पना का क्या अर्थ होता है? जो kriyatmak shodh होता है उसमें परिकल्पना का से आप क्या समझते हैं या उसका क्या अर्थ होता है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों, परिकल्पना से अभिप्राय उन क्रियाविधियों से है जिनके द्वारा समस्या को समाप्त करने के लिए प्रयास किया जाता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, परिकल्पना कहते हैं। परिकल्पना क्या होता है? उन विधियों को अपनाना जिससे कि समस्या का समाधान किया जा सके, उसको ही हम परिकल्पना कहते हैं। ठीक है, एक बार और ध्यान से सुनेंगे, परिकल्पना से क्या अभिप्राय है? उन क्रियाओं या उन विधियों से है जिसके द्वारा आप समस्या को समाप्त करने के लिए प्रयास करते हैं, उन्हें ही हम परिकल्पना कहते हैं। अगला प्रश्न है 2019 डीएलएड में पूछा गया है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है। मांसपेशियां एवं आंगिक गतिविधियां मूल्यांकन के किस पक्ष से संबंधित होती है? तो दोस्तों, अगर बात करें मांसपेशियों और अंगी आंगिक गतिविधियों के मूल्यांकन की, तो ये संबंधित होती है कौशलात्मक पक्ष से। कौन से पक्ष से? कौशलात्मक पक्ष से। इसमें यही पूछा गया था कि ये गतिविधियां मूल्यांकन के किस पक्ष से संबंधित होती है, तो कौशलात्मक पक्ष से संबंधित होती है।
तीसरा प्रश्न है, मूल्यांकन का लक्ष्य क्या होता है? लक्ष्य स्पष्ट कर दीजिए जी, क्या होता है मूल्यांकन का लक्ष्य? पृष्ठ पोषण, अभिप्रेरण, अधिगम में वृद्धि, शिक्षण की गुणवत्ता बढ़ाना और वर्गीकरण करना, चयन निर्देशन में मदद देना आदि मूल्यांकन के लक्ष्य होते हैं। ठीक है, समय समय पर बालक का मूल्यांकन होना चाहिए कि उसने कितना सीखा और उसको अभिप्रेरित करना चाहिए। यदि उसको मूल्यांकन में आपको पता चलता है उसकी किसी कमी का तो उसको दूर करना चाहिए। ठीक है, उसको अभिप्रेरित करना चाहिए पढ़ने के लिए या गतिविधियों में भाग लेने के लिए। उसके अधिगम में वृद्धि होती है यदि आप समय समय पर मूल्यांकन करते हैं। शिक्षण की गुणवत्ता को आप बढ़ा सकते हैं ताकि जब आप मूल्यांकन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि बच्चे ने कितना सीखा है। तो आपको जब आपने मूल्यांकन किया, आपको समझ आया कि बच्चे जो है उस विषय के बारे में सही से नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप फिर क्या करेंगे, शिक्षण की विधि को बदलेंगे, उसकी और अच्छी गुणवत्ता बढ़ाएंगे। तो ये मूल्यांकन का क्या है, लक्ष्य है। वर्गीकरण करना और चयन करना, निर्देशन में मदद करना, ये सभी मूल्यांकन के लक्ष्य होते हैं। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल पूरी पूरी उम्मीद है यहाँ से आपका दो नंबर बिल्कुल पक्के होने वाले हैं। इससे संबंधित आपका प्रश्न बिल्कुल देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में। उपचारात्मक शिक्षण क्या है, उपचारात्मक शिक्षण क्या होता है? तो उपचार उपचार का मतलब क्या होता है दोस्तों कि यदि किसी चीज़ की वहाँ पर कमी रहती है उसका सुधार करना ही उपचार कहलाता है। या अगर कॉमन सी बात लैंग्वेज में देखें, यानी आपको यदि कोई बीमारी है उसके लिए आप जो दवाइयाँ लेते हैं, ठीक है, जो कुछ कंडीशंस फॉलो करते हैं कि ये नहीं खाना अगर ये बीमारी है, तो वो क्या होता है, उसके लिए उपचार होता है। तो इस तरीके से अगर शिक्षण में उपचार करना हो तो बच्चे के जीवन में जो आने वाली समस्याएं हैं, अधिगम में आने वाली जो समस्याएं हैं या कुछ गलतियां हैं, उनको दूर करने का जो तरीका होता है, उन प्रयासों को ही हम उपचारात्मक शिक्षण कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, छात्रों की त्रुटियों का ज्ञान होने पर उन्हें दूर करने हेतु किया जाने वाला शिक्षण ही उपचारात्मक शिक्षण कहलाता है। बहुत बढ़िया, समझ आ रहा है सभी को? एक बार सब लोग शेयर कर देंगे ताकि जितने भी आपके दोस्त लोग हैं सभी लोग जुड़ जाए और कमेंट बॉक्स में साथ-साथ आंसर करते हुए चले जो भी मैं आपसे क्वेश्चन करूंगी, तो आपको और ज़्यादा मज़ा आने वाला है। जितने ज़्यादा बच्चे आपके साथ पढ़ेंगे आपको पता चलेगा कि कितने अच्छे से सभी लोग तैयारी कर रहे हैं।
अगला प्रश्न है, क्रियात्मक शोध के चरण प्रदत्त विश्लेषण से आपका क्या आशय है? क्रियात्मक शोध की यहाँ पर बात की गई है। तो क्रियात्मक शोध के चरण प्रदत्त विश्लेषण में निम्न प्रकार से विश्लेषण किया जाता है, जैसे शोध के पूर्व की स्थिति, यानी जब आप शोध करते हैं उससे पहले क्या स्थिति थी और शोध के बाद कैसी स्थिति है, उपयुक्त दोनों स्थितियों का तुलनात्मक अध्ययन करना, पहले वाली और बाद वाली का, उससे यह ज्ञात होता है कि समस्या का समाधान कहाँ तक हुआ है। यानी आपने क्या करना है कि ये शोध करना है, आपको रिसर्च करनी है कि बच्चे को कहाँ पर समस्या हो रही है पढ़ने में। तो आप देखेंगे कि बच्चे की स्थिति क्या है, शोध करने से पहले वो किस स्थिति में है, उसको कितना आता है, कितना समझ आता है। फिर आप शोध करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि आपने जो शोध किया और उसमें उस स्थिति का सुधार किया, उस समस्या का, और उसके बाद की स्थिति को फिर आप क्या करेंगे, देखेंगे और पहले वाली से तुलना कर देंगे कि पहली और अब वाली स्थिति में कितना समाधान हुआ है, आपने कितना समाधान किया है प्रॉब्लम का। तो उसी को हम कह देते हैं यहाँ पर विश्लेषण से तात्पर्य होता है। आगे बढ़े, अवलोकन क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है अवलोकन से संबंधित। अवलोकन क्रियात्मक शोध का एक उपकरण होता है जिसके अंतर्गत शोधकर्ता समस्या के बारे में जानकारी प्राप्त करता है और समस्या से संबंधित विभिन्न स्थितियों की जानकारी विभिन्न माध्यमों से करना ही अवलोकन कहलाता है। यानी कोई भी समस्या है उससे संबंधित जो है विभिन्न स्थितियों की जानकारी इकट्ठा करना और उसे फिर अलग-अलग तरीकों से उसको सही करने की कोशिश करना या अलग-अलग माध्यमों से, माध्यमों से उस जानकारियों को इकट्ठा करना ही अवलोकन कहलाता है। आगे बात करें, प्रश्नावली से आप क्या समझते हैं? प्रश्नावली क्रियात्मक शोध का एक उपकरण होता है। शोधकर्ता समस्या के समाधान हेतु स्रोत से विभिन्न जानकारी प्रश्न कर प्राप्त करता है। यानी प्रश्नावली का मतलब प्रश्न से ही आप समझ लीजिए, प्रश्न का अर्थ होता है कि समस्या का समाधान पूछना। आपको जब कोई समस्या होगी, यानी आपके मन में कोई क्वेश्चन होगा, आपके मन में कोई जिज्ञासा होगी किसी बात को जानने की, किसी समस्या को हल करने की, तो आप क्या करेंगे, प्रश्न करेंगे और प्रश्न करके जानकारी को प्राप्त करेंगे और उस जानकारी को प्राप्त करना प्रश्न के माध्यम से, वही क्या कहलाता है, प्रश्नावली कहलाता है। सो सिंपल। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट्थ पूछा गया है, सतत तथा व्यापक मूल्यांकन कब लागू हुआ? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि सतत और व्यापक मूल्यांकन जो है वो कब लागू हुआ, तो याद रखिए वर्ष 2009 में लागू हुआ सतत और व्यापक मूल्यांकन।
ठीक, अगला प्रश्न है, युग्म मूल्यांकन से क्या समझते हैं? तो युग्म मूल्यांकन में युग्म का मतलब क्या होता है? जोड़ा होता है। जोड़ा बनाने वाले प्रश्न आते हैं। इसमें दो समूह में शब्द जोड़े में दिए रहते हैं और बच्चों को सही जोड़े, बच्चों से सही जोड़े बनवाए जाते हैं या चुनवाए जाते हैं कि कौन सा जोड़ा सही है। तो यहाँ पर युगम का मतलब क्या होता है? जोड़ा बनाना। और युगम का मूल्यांकन में किस तरीके से आप प्रयोग करेंगे, तो उसमें क्या करेंगे, बच्चों से जोड़ा बनवाने वाले प्रश्न करेंगे कि जिसमें बच्चे को दो शब्दों का समूह बनाना हो और सही जोड़ा छांटना हो, उसे ही हम क्या कहेंगे, युगम मूल्यांकन कहेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है, क्रियात्मक शोध का अंतिम चरण क्या होता है, वो आपको बताना है। तो अंतिम चरण क्या होता है क्रियात्मक शोध का? भाई निष्कर्ष निकालना। आप पूरी प्रोसेस कर लेंगे तो उसके बाद सबसे अंतिम में क्या आता है? निष्कर्ष, परिणाम क्या निकला आपका उस शोध का, उस रिसर्च का लास्ट में क्या कंक्लूजन निकला, क्या परिणाम निकला, वही उसका सबसे अंतिम चरण होता है। याद हो गया आपको? चीज़ें समझनी है दोस्तों, रटने पर बिल्कुल भी जोर नहीं देना है। बस आपको बेफिक्र होके, बेपरवाह होके क्लास में, इस क्लास में, मेरी क्लास में बैठना है और बस ध्यान मेरे पास रखना है। बाकी चीज़ें अपने आप आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगी और एग्ज़ाम तक आप नहीं भूलेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। बस आपको ध्यान देना है पूरा पूरा अपनी क्लास में, चाहे तो आप ईयरफोन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपका लाइव लेने का टाइम नहीं लगता है क्लास, तो आप बाद में ज़रूर लें, क्योंकि मिस करेंगे तो आपका लॉस होने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, साक्षात्कार से आप क्या समझते हैं? साक्षात्कार किसे कहते हैं, पहले तो आप यही समझ लीजिए दोस्तों। साक्षात्कार होता है इंटरव्यू, इंग्लिश में बोले तो। आगे बढ़ते हैं, यह क्रियात्मक शोध का एक उपकरण है, शोध करने का, ठीक है। यह एक प्रकार की मौखिक प्रश्नावली होती है। यानी आपने देखा होगा कि इंटरव्यू के नाम से आप क्या समझते हैं कि भाई एक इंटरव्यूअर होगा, वो आपसे प्रश्न करेगा। प्रश्न कैसे करेगा? मौखिक करेगा। तो वही बात है, यह एक प्रकार की कैसी मौखिक प्रश्नावली है। इस विधि में शोधकर्ता एवं साक्षात्कारदाता आमने सामने बैठकर जानकारी आदान प्रदान करते हैं। सेम वही बात है, इंटरव्यू में होता क्या है कि एक, एक जो इंटरव्यूअर होता है वो क्वेश्चन करता है और सामने बैठा जो स्टूडेंट होता है या कोई भी अभ्यर्थी होता है वो उसके प्रश्नों के उत्तर देता है। तो यानी जानकारी का आदान प्रदान करता है। एक शोधकर्ता होता है, एक साक्षात्कार करता होता है, इंटरव्यूई होता है, तो उन दोनों के बीच में जानकारी का आदान प्रदान होता है मौखिक रूप से, मौखिक प्रश्नावली के आधार पर।
उसे ही हम साक्षात्कार कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन पर ध्यान देंगे। न्यादर्श यानी सैंपल की विशेषता बताइए, क्या होता है? न्यादर्श का आकार पर्याप्त होना चाहिए या न्यादर्श का चयन इस प्रकार किया जाए कि वह जनसंख्या की प्रतिनिधित्व करे, वर्णन इसे प्राप्त परिणाम भ्रामक होते हैं। इसका मतलब ये है, सैंपल से अगर आप मतलब समझेंगे तो सैंपल का मतलब ये है कि मान लीजिए ये एक पूरी जनसंख्या है, आपको ये देखना है कि इस बार आ, कितने आ, कितने प्रतिशत ऐसे बच्चे हैं जो लगातार स्कूल में जाते हैं, प्रतिदिन स्कूल में जाते हैं। तो इससे आप ये तो नहीं करेंगे कि प्रत्येक शहर के, प्रत्येक गांव के हर एक स्कूल में जाकर पता करें कि भाई कितने बच्चे आ रहे हैं आपके यहाँ। हमको करनी है रिसर्च, ठीक है। आप कोई जनगणना वाले नहीं हो कि घर घर जाके पता करोगे, आपको सिर्फ एक रिसर्च करनी है अपने किसी प्रोजेक्ट के लिए। तो आप क्या करेंगे, या मान लीजिए पूरा देश है हमारा, तो आप ऐसा नहीं है कि पूरे देश के प्रत्येक स्कूल में जाकर पता करेंगे। आप क्या करेंगे, किसी भी एक भीड़ भाड़ वाले इलाके का एक सैंपल ले लेंगे। सैंपल यानी नया आदर्श। कैसा सैंपल लेंगे कि जहाँ पर वो जनसंख्या जो है आ, परिणाम से परिणाम दे आपको, या परिणाम देने के लिए प्रतिनिधित्व करे। जन पूरी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व कौन करेगा यहाँ पर, ये सैंपल करेगा आपका, ये वाला एरिया करेगा, क्योंकि आप यहाँ के बेसिस पर ही पूरा निर्णय लेंगे कि अगर यहाँ पर 50% बच्चे स्कूल में जाते हैं तो आप बोलेंगे कि अच्छा भाई इस देश में क्या है, लगभग पचास बच्चे पचास प्रतिशत बच्चे प्रतिदिन स्कूल जाते हैं। तो यानी इतने सी जनसंख्या ने पूरी जनसंख्या के आधार पर क्या किया, प्रतिनिधित्व किया, ठीक है। इतनी सी जनसंख्या के बेसिस पर पूरा डिसीजन ले लिया। तो यहाँ पर सैंपल वही कार्य करता है कि उसका आकार एक तो पर्याप्त होना चाहिए, ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, वही मैंने आपको समझाया। और दूसरी बात यह है कि वह जनसंख्या प्रतिनिधित्व करे, ठीक है, वह जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करे, वो सैंपल जो आपने चयन किया है जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करे। आगे चले, अगला प्रश्न है, मूल्यांकन में ग्रेडिंग सिस्टम स्पष्ट करें। ग्रेडिंग सिस्टम कैसा होता है? तो जिस प्रकार बच्चों के शैक्षिक मूल्यांकन के बाद उन्हें श्रेणी प्रदान की जाती है, उसी प्रकार विद्यालय में बच्चों की शैक्षिक संप्राप्ति स्तर के मापन के आधार पर विद्यालय की ग्रेडिंग की जाती है, ठीक है। यानी कौन सा विद्यालय को ग्रेड देते हैं कि ये ग्रेड ए है तो मान लिया बहुत अच्छा विद्यालय है। इसी तरीके से बच्चों को पहले क्या किया जाता था, ग्रेडिंग सिस्टम था कि अगर ए ग्रेड मिला है, ए प्लस मिला है तो बहुत अच्छा है, बी मिला है तो ठीक ठाक है, डी मिला है तो बहुत ख़राब बच्चा है, इस तरीके से पढ़ने के बेसिस पर। तो इसी तरीके से विद्यालय का ग्रेडिंग सिस्टम, जैसे यहाँ पर आप देख पाएंगे कि अंक दिए जा रहे हैं, कि भाई भौतिक परिवेश में पाँच अंक मिले किसी बच्चे को, या किसी विद्यालय की अगर बात करें सामुदायिक सहभागिता में और उपस्थिति में कुछ नंबर दे दिए जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से ग्रेडिंग दी जाती है और पूरा टोटल उनका भी हंड्रेड माना जाता है। अगर ज़्यादा है तो उसको ए ग्रेड दे देते हैं, उससे थोड़ा कम है तो बी दे देते हैं, ज़्यादा ही कम है तो डी दे देते हैं। इस तरीके से ग्रेडिंग सिस्टम फॉलो किया जाता था अभी तक। आगे बात करें छात्र प्रोफाइल क्या होती है, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। छात्र प्रोफाइल वह अभिलेख है जिसके माध्यम से बच्चों की प्रगति, विद्यालय के वातावरण में उनका समायोजन और उनके विकास की गति का तथा दिशा का ज्ञान उपलब्ध होता है। छात्र प्रोफाइल से मतलब है दोस्तों कि जो टीचर होता है वो प्रत्येक बच्चे की एक प्रोफाइल या फाइल बना करके रखता है और प्रोफाइल से मतलब है कि उसमें उस बच्चे की संपूर्ण जानकारी कि इस बच्चे की प्रगति कितनी हुई है, पहले से उसका ग्राफ, उसका वातावरण में समायोजन कैसा है, क्या वो आसानी से समायोजन कर लेता है, दूसरे बच्चों के साथ उसके कैसे संबंध है, ठीक है, पहले से पढ़ाई में कितना बेहतर हुआ है, तो पूरी जानकारी एक बच्चे के बारे में जिस फाइल में लिखी होती है तो उसे ही हम छात्र प्रोफाइल कहते हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मूल्यांकन मूल्यांकन हेतु कितनी परीक्षा होती है? दोस्तों सत्रीय परीक्षा होती है, अर्धवार्षिक और वार्षिक। सत्रीय मतलब सेमेस्टर वाइज और अर्धवार्षिक मतलब साल में दो बार परीक्षा कराई जाए और वार्षिक यानी वर्ष में एक बार परीक्षा कराई जाए। ये सभी मूल्यांकन हेतु परीक्षा के प्रकार होते हैं। इन इन प्रकार से आप परीक्षा करवा सकते हैं मूल्यांकन करने के लिए। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मूल्यांकन को परिभाषित करिए। मूल्यांकन क्या है? बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में पूछा गया है दो हज़ार सोलह में। चलिए जाने मूल्यांकन क्या होता है। एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा यह निर्णय करते हैं कि शिक्षण लक्षण शिक्षण लक्ष्यों को प्राप्त किया जा रहा है या नहीं। वही तो होता है मूल्यांकन कि भाई आप किसी बच्चे का मूल्यांकन करेंगे तो उसमें क्या देखेंगे। मूल्यांकन में आप ये देखेंगे कि जो शिक्षा के उद्देश्य से हमने पहले तय किए थे कि इस बच्चे को इतना आ जाना चाहिए यदि ये इस क्लास में पढ़ता है, तो जब आप उसका मूल्यांकन करेंगे तो ये देखेंगे कि उस बच्चे ने वो एम या वो लक्ष्य अचीव किया है या नहीं किया है, उसको वो सभी चीज़ें, उन सभी चीज़ों का ज्ञान हो गया है अथवा नहीं हुआ है, तो उसी को ही हम मूल्यांकन कहते हैं। यानी यह एक प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से आप यह निर्णय ले पाते हैं कि शिक्षण लक्ष्यों को प्राप्त किया जा रहा है या नहीं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रियात्मक शोध की दो विशेषताएं बताइए। क्रियात्मक शोध की कौन-कौन सी दो विशेषताएं होते हैं? 2017 में पूछा गया प्रश्न है। पहली विशेषता क्या है? शोध की समस्या अनुभवजन्य होती है, कि जब आप क्रियात्मक शोध करते हैं तो वो अनुभवजन्य होती है उसकी समस्या। और दूसरी बात क्या होगी इसमें विशेषता, कि यह शोध संस्था के सामान्य वातावरण के बिना किसी नियंत्रित परिस्थिति को उत्पन्न किए पूरा किया जाता है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि शोध जो है संस्था के सामान्य वातावरण में ही बिना किसी नियंत्रित परिस्थिति के उत्पन्न किए करके पूरा कर लिया जाता है। क्रियात्मक शोध की आपने ये दो विशेषताएं जान ली है। अगला प्रश्न है और इतना महत्वपूर्ण है कि जिसकी कोई हद नहीं। कैसे कि आपको ये बीटीसी 2017 में, 19 में पूछा गया है और अगर बात करें 2018 में भी ये प्रश्न पूछा गया है, लेकिन थोड़ा सा अर्थ बदल दिया गया है, यानी क्वेश्चन पूछने का तरीका यहाँ पर बदल दिया गया है। पहले पूछा है कि नवाचार से आप क्या समझते हैं, और दूसरी बार पूछा तो कैसे पूछा कि शिक्षा में नवाचार का अर्थ क्या होता है वो बताइए। तीसरा इसमें इसी टॉपिक से प्रश्न बना दिया कि शिक्षा में नवाचार का क्या आशय है, इस तरीके से प्रश्न पूछा गया है और इस बार भी आने की उम्मीद है क्योंकि लगातार तीन साल से रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन। चलिए जानें। नवाचार किसी नवीन कार्य को करना या किसी कार्य को नए ढंग से करना कहलाता है। क्या कहलाता है कि नवाचार यानी नवीन कार्य करना। नवाचार से क्या अर्थ होता है? नवीन कार्य करना या फिर नए ढंग से कार्य करना। आज शिक्षा से संबंधित विभिन्न क्षेत्रों में नवाचार को महत्व दिया जा रहा है, जैसे बहुत सारी टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है, टीचर्स को ट्रेन किया जा रहा है पढ़ाने के लिए। तो ये कैसा बदलाव है? ये नवाचार है। नए ढंग से चीज़ों को समझाना, बताना सिखाया जा रहा है, तो नवीन कार्य करना ही नवाचार कहलाता है। अगला प्रश्न है, क्रियात्मक शोध को स्पष्ट कीजिए। 2017 में आया हुआ है। क्रियात्मक शोध शोध का एक व्यवहारिक रूप होता है। अभी थोड़ी देर पहले हमने इसके विशेषताओं के बारे में बात करी थी, तो यहाँ आपसे सीधा सीधा पूछ लिया कि क्रियात्मक शोध क्या है वो बताइए। तो यह शोध एक व्यवहारिक रूप है शोध का, जिसमें विद्यालय से संबंधित लोगों द्वारा अनुभव की जाने वाली जो समस्याएं होती है उन समस्याओं को वैज्ञानिक ढंग से समाधान करने का प्रयास खुद उनके द्वारा ही किया जाता है। यानी विद्यालय में आने वाली जो कुछ समस्याएं होती है, वहाँ के जो लोग होते हैं विद्यालय के, विद्यालय का जो प्रशासन होता है उसी के द्वारा उन समस्याओं को वैज्ञानिक ढंग से उनका समाधान करना क्रियात्मक शोध कहलाता है।
अगला प्रश्न है 2016 में पूछा गया प्रीवियस ईयर में, और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि अच्छे प्रश्नों की विशेषता बताइए क्या होती है। अच्छे प्रश्न कैसे होते हैं, यदि आपसे ये पूछ लिया जाए तो आप उत्तर देंगे कि अच्छे प्रश्नों की प्रमुख विशेषताएं निम्न प्रकार से है। जैसे प्रश्न की शब्दावली संक्षिप्त हो, कैसी हो, संक्षिप्त हो, बच्चे को समझ आए। दूसरा है उसकी भाषा पुस्तक की भाषा से पृथक हो, यानी ऐसा नहीं है कि एज इट इज़ आपकी बुक उठा करके उसमें प्रश्न लिख दिए जाए, यानी कुछ ऐसे प्रश्न होने चाहिए जिस पर वह विचार कर सके, वह विचार विचारित यहाँ पर हाँ वह विचारोत्तेजक हो, यानी जिस पर बच्चे विचार कर सके, इस तरह के प्रश्न पूछे जाए। और प्रश्न द्विधा न उत्पन्न करे ऐसे भी हो। प्रश्न छात्र के मानसिक विकास के अनुरूप होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपका जो बच्चा है वो तो है सेकंड क्लास का और उसको आप फिफ्थ क्लास के प्रश्न पूछ रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उसकी मानसिक विकास के अनुरूप होने चाहिए और उनमें कर्मबद्धता होनी चाहिए, ठीक है, कर्मबद्धता से पूछे गए हो, पहले आसान फिर थोड़े मॉडरेट और फिर टफ। इस तरीके से प्रश्न बनाते समय एक अध्यापक को ध्यान रखना चाहिए। इन ये सभी विशेषताएं होती है अच्छे प्रश्नों की। पेपर में बिल्कुल आ सकता है, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, ठीक है। तो आज की क्लास में दोस्तों हम इतना ही रखेंगे। काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके हो चुके हैं, ट्वेंटी क्वेश्चंस। आपको इसकी PDF आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी आज की क्लास की, और आप लोगों को रिवीजन करना है। और क्लास में समझ आया है, पसंद आई है क्लास, तो लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। आ, बाकी फिर मिलेंगे कल, तब तक के लिए नमस्कार और अपनी पढ़ाई को जारी रखें। आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, सभी क्लासेस को अटेंड करें और अपने नोट्स बनाएंगे तो बहुत अच्छी बात है। चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।